जहें दोस्तों आज हम पढ़ेंगे एग्री कल्चर से दिलेटेड अधर इंस्ट्यूट के बारे में इसमें पहला इंस्ट्यूट है नेफेड का फुल फार्म होता है नेशनल एग्री कल्चर कॉपरेटिव मार्केटिंग फेडरेशन आफ इंडिया इसके अब year of establishment की बात करें तो इसके जो है इस्थापना कब हुई थी इसकी इस्थापना 2 October 1958 को हुई थी इसका हेड़कॉर्टर कहां इस्थी थे तो इसका हेड़कॉर्टर जो है नई दिल्ली में इस्थी थे और इसका headquarter जो है शुरुवात में नई दिल्ली में था प्रिजन टाइम पर चन्नाई में है ठीक है और इसके chairman अतीश चंद्राजी है ठीक next question है CACP CACP का full form commission for agricultural cost and prices होता है commission for agricultural cost and prices होता है इसकी इस्थापना जो है एक जनुवरी 1965 को हुई थे ठीक FCI की स्थापना 14 जनुवरी 1965 को हुई इसकी स्थापना जो है जनुवरी 1965 को हुई ठीक इसका headquarter कहा है इसका headquarter जो है नई दिल्ली में इसने तित है initial nine है इसका headquarter का yapac पुरा नाम होता है नेशिनल डेरीड़म्मेंट इसकी सथाबना जो है 16 उल्य उनेश्वाइव 25 को हूई थी अर इसका है अनन्द गुजराहत में चैनल इस स्थाफना 16 जुलाई 1965 इसके founder जो है Dr. Virgis Korean जी हैं जिन्हें white revolution का पिता भी कहा जाता है और इसके chairman सिरी मनीज साह जी है ठीक है एक जून 2021 से हैं ठीक सिरी मनीज सी साह जी ठीक अगला question है इफको का full farm जो है Indian farmer fertilizer cooperative होता है इसकी इस्थाफना जो है 3 November 1967 सरसट इस भी को हुई थी इसका headquarter नई दिल्ली मेशती थे और इसके chairman दिली संगानी की है देखे चेर्मेन जो है बदलते रहेंगे ठीक है आप जब exam देने जाए तो उससे पहले ICR की website पर चिपकर लीजिएगा next question ASRB इसका full farm होता है agricultural scientist recruitment और इसकी स्थाफना जो है एक November 1973 को हुई थी इसका headquarter नई दिल्ली मेशती थे और इसके chairman गुरुबचन सिंग जी है नाबार्ड नाबार्ड का full farm होता है नेशनल बैंक फॉर एग्री कल्चरल रूल डेवल्लमेंट इसकी स्थाफना जोब 12 जुलाई 1982 को हुई थी और इसका headquarter for the management of agricultural extension इसका पुराना नाम है ठीक है नया नाम की बात करें तो इसका नया नाम है नेशनल इंस्टिट्ट फॉर एग्री कल्चरल एक्स्टेंशन मैनेजमेंट प्रिजेंट में यह नाम है ठीक है पुराना नाम इसका था नेशनल सेंटर फॉर दा मैनेजमेंट आफ एग्री कल्चरल एक्स्टेंशन है इसकी इस्थापना जो कब हुई थी तो इसकी इस्थापना 1987 भी की हुई थी और इसका हैड़क्वाटर हैदराबाद मिश्ते थे इसकी चेर्मेन कौन है तो पी चंद्रा सेखर जी है नेस्ट कोश्चिन है अपेड़ा अपेड़ा का जो है फुल फॉर्ड प्रोड़क्ट होता है और एक्सपोर्ट डेबलमेंट अथॉर्टी होता है इसका फुल फॉर्ड फॉर्ड प्रोड़क्ट एंड एक्सपोर्ट डेबलमेंट अथॉर्टी इसका फुल फॉर्फाम होता है और इसकी स्थापना कब हुई थी तो 13 फरुरी 1986 भी की हुई थी इसके चेर्मेन कौन है तो इसके चेर्मेन डाक्टर एन अंगा मुत्तु जी ह और इसका हेड़क्टर जो है नई दिल्ली में इस्थी थे और डारेक्टर तरुन बजाज जी है ठीक है नेक्स्ट कुश्चन है CCI CCI का फुल फॉर्फाम कौर्टन कौपरेशन आफ इंडिया होता है इसकी स्थापना जो है 31 जुलाई 1970 इस भी को हुई थी इसका कॉंबई में इस्थी थे और इसके चेर्मन प्रदीप कुमार अगरवाल जी है फसाई फसाई को फॉर्ट सेफ्टी एंड इस्टेंडर्ड एटार्टी ऑफ इंडिया होता है इसकी स्थापना जो है 5 अगस्ट 1911 हिस्थी को हुई थी और इसका हैड़क्वाटर नई दिल्ल नेश्ट कॉश्टन है एसस्टी आई इसका फुल फॉर्ट होता है एक्री कल्चर इसकी स्थापना जो है 2013 में हुई थी और इसका हैड़क्वाटर गुरू राम हरियाना में इस्थी थे इसके चेर्मेन डाक्टर सौरी मिस्टर संजीव अस्थाना जी है नेश्थ है एनसी NCI का Full Farm National Seed Corporation होता है इसकी स्थापना जो है Year of Establishment की बात करें तो 25 मार्च 1963 इस भी है इसका Headquarter जो है नई दिल्ली में इस्तित है और इसके चेर्मेन विनौत कुमार गौर जी है CFQC and TI इसका Full Farm Central Fertilizer Quality Control and Training Institute होता है इसके Year of Establishment की बात करें तो इसका स्थापना जो है AISLUS इसका Full Farm All India Soil and Land Use Survey होता है इसकी स्थापना 1988 भी में हुई थी और इसका Headquarter नई दिल्ली में इस्तित है और इसके डिप्रिश सेक्रेटरी मिस्टर रजनी तनेजा जी है ठीक है I hope कि आपको अधर इस्ट्यूट भी समझने आ गए होंगे थैंक्यू